उत्तरकाशी की सिलक्यारा सुरंग में फसे 41 मज़ूरों को निकालने के लिए की जा रही ड्रिलिंग एक बार फिर रोक दी गई है बारा दिन से सुरंग में फसे मज़ूरों के रेस्क्यू आपरेशन में एक और बाधा आ गई है अधिकारियों ने बताया कि जिस प्लाटफॉर्म पर ड्रिलिंग मशीन तिकी है उसमें दरारे दिखाई देने के बाद ड्रिलिंग गुरुवार को फिर से रोक दी गई थी जो शुकरुवार सुबह तक शुरू नहीं हो सकी है बुधवार देर रात बर्मा मशीन के रास्ते में आए लोहे के गडर को काटने में 6 घंते की देरी के बाद गुरुवार को दिन में ऑपरेशन फिर से शुरू किया गया था इस बचाव अभियान में 12 से 14 घंते की देरी का अनुमान लगाया जा रहा था पड़ा उससे पाइप थोड़ा सा स्क्वीज हो गया तो उसके मुह को अगर हम ठीक नहीं करेंगे या मुह को गोल वापस नहीं लाएंगे हमें फर्दर पुशिंग में फिर प्रॉब्लम आ सकती है तो इसलिए बेस्ट ऑप्शन यह है जबकि वह बहुत डिफिकल्ट ऑप पस लेकर के आ रहे हैं लेकिन हमारे इस काम को स्मूथली करने के लिए हमें वो करना पड़ रहा है और उसका हम आजा काम अलड़ी कर चुके हैं गुरुवार को दिन में दोबारा ड्रिलिंग शुरू हुई और 1.8 मीटर ड्रिलिंग के बाद एक और बाधा आ गई अधिकारियों का कहना है कि अब तक 48 मीटर तक ड्रिलिंग हो चुकी है अंदर फसे मजदूरों तक पहुँचने के लिए अभी 10 मीटर और ड्रिलिंग करने की जरूरत है लेकिन जिस प्लाटफॉर्म पर ड्रिलिंग मशीन टिकी हुई है उसमें दरारे दिखाई देने के बाद रेस्क्यू पाइप डालने के लिए की जा रही ड्रिलिंग को फिर से रोकना पड़ा और ऐसी डेली न्यूज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं